हेलो दोस्तों, LDCE RAILWAY TECH & MATHEMATICS में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग TEST SERIES 37 का पार्ट टू हम लोग देखेंगे। यह क्वेश्चन RCF Kapurthala का यह क्वेश्चन है, जिसका एग्जाम जो है 20/7/2022 को यह एग्जाम हुआ था। चलिए देर न करते हुए हम क्वेश्चन पर चलते हैं। इसका फर्स्ट पार्ट जो है बना दिया गया है 50 तक, 50 के नीचे सेकंड पार्ट में हम चलेंगे। मैं आप लोगों को वीडियो के अंत में बताऊंगा कि आप लोगों को PDF कैसे मिलेगा या टेस्ट में कैसे भाग ले सकते हैं। चलिए देर ना करते हुए हम क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। 50 में क्या कह रहा है कि पेंट शॉप का इंसेंटिव ग्रुप कौन सा है, ठीक है। तो पेंट शॉप का इंसेंटिव ग्रुप जो है थर्ड है। कौन सा है? थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में क्या कह रहा है कि LHB सेल्स की वेल्डिंग के लिए उपयोग किए जा रहे हैं 1.2 M M M S, M S का मतलब माइल्ड स्टील वेल्डिंग के तार स्लूप का वजन कितना होता है, ठीक है। तो वेल्डिंग का जो तार होता है माइल्ड स्टील वाला, जो कहने का मतलब जो एक ही बंडल होता है उसी के बारे में बता रहा है। तो ये जो है 15 केजी का होता है, ठीक है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में क्या कर रहा है कि सेल असेंबली शॉप में रूफ और साइड वाल के वेल्डिंग ज्वाइंट के लीकेज की जांच किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर लीकेज की बात कर रहा है। लीकेज क्या चीज का लीकेज, अर्थात पानी का लीकेज। यहाँ पर देख रहे हैं ना, रूफ और साइड वाल का रहा है। रूफ और साइड वाल का जो लीकेज होता है, हम लोग जो वेल्डिंग करते हैं, जहां भी मान लेते हैं कि यह रूफ है, अब यहाँ पर हम वेल्डिंग करेंगे, दोनों प्लेटों को हम ज्वाइन करेंगे, तो उसको लीकेज की जांच, मतलब ऊपर से कोई पानी जो है अंदर ना आए, इसके जांच के लिए कौन सा हम मतलब कि टेस्ट करेंगे, तो ये हो जाता है ड्राई टेस्ट, ठीक है। लेकिन कंफ्यूज आप लोग नहीं कीजिएगा, एक्सल के बीच में क्रैक वगैरह का या अंदरूनी क्रैक की जांच करने के लिए हम लोग यूएसटी हम लोग करते हैं, अल्ट्रासोनिक टेस्ट हम लोग करते हैं। जबकि ये है ड्राई टेस्ट, जो पानी की लीकेज उकेज को मतलब जांच करने के लिए जो हम लोग वेल्डिंग करते हैं, उस ज्वाइंट पर कोई सुराग उराग ना हो, उसके लिए हम लोग ड्राई टेस्ट करते हैं। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में क्या कह रहा है कि आर I R I S में आर ए एम एस शब्द का क्या अर्थ है, ठीक है। तो इसमें क्या अर्थ है, तो देखिए यहाँ पर रिबिलिटी, एबिलिटी और क्या लिखा है, मेंटलिटी एंड सेफ्टी, अर्थात विश्वानी-, विश्वसनीयता, उपलब्धता, रखरखाव एंड सुरक्षा, ठीक है। तो इसमें जो है आर एम एस शब्द का अर्थ यही होता है, इसको रट लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि क्वेश्चन को बता दें, ज़्यादा टाइम ना लगे, ठीक है, क्योंकि वीडियो हमेशा लंबे हो जाते हैं। चलिए, प्लाज्मा शब्द, प्लाज्मा जो है, प्लाज-, कह रहा है प्लाज्मा पदार्थ की कौन सी अवस्था है, ठीक है। तो आप जान रहे हैं कि आप स्टूडेंट लाइफ से ही पढ़ते आ रहे हैं कि पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। तो ठोस, द्रव और गैस जो है ये पदार्थ की तीन अवस्थाएं बहुत पहले से आप जानते आ रहे हैं, लेकिन चौथी अवस्था जो है इसका जो प-, प्लाज्मा जो है चौथी अवस्था है, अर्थात चौथी अवस्था जो है प्लाज्मा होता है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, स्टूडेंट लाइफ में ये सब जानने की जरूरत नहीं था, इसलिए आप लोगों ने नहीं जाना, ठीक है। लेकिन पदार्थ का चौथी अवस्था प्लाज्मा होता है और बाकी के तीन अवस्था तो शुरू से आप जानते आ रहे हैं, ठोस, द्रव एंड गैस। चलिए पचपन में क्या कर रहा है कि सेल असेंबली शॉप में स्थापित जीगो का असेंबली किसके द्वारा होता है, ठीक है। तो सेल असेंबली, सेल, सेल का मतलब यह होता है, देखिए यहाँ पर लिखा है सेल, सेल का मतलब होता है ढांचा अर्थात फ्रेम, जो ICF या LHB जो भी बोगी, बोगी नहीं कोच, कोच जो देखते हैं, अगर मान ले तो उस पर साइड वाल का जो भी प्लेट वगैरह नहीं चढ़ा है, एकदम जैसे मानव कंकाल समझिए, मानव का केवल हड्डी कंकाल जैसे दिखाता है मानव कंकाल, उसी प्रकार अगर कोच का पूरे मतलब कि बॉडी का प्लेट वगैरह हटा दे, जो उसमें जो बचेगा उसी को हम लोग सेल बोलते हैं, ठीक है। तो वही कह रहा है कि सेल असेंबली शॉप में जो सेल शॉप होते हैं जिसमें वो ढांचा तैयार किए जाते हैं, बिल्डिंग वगैरह होता है, उसमें स्थापित जीगों का कैलिब्रेशन किसके द्वारा होता है, तो ये जो है क्वालिटी डिपार्टमेंट के द्वारा होता है। क्वालिटी वाले लोग आकर सब जो है अपना चेक करते हैं जिग का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छप्पन में क्या करा है कि सेल जिग्स कैलिब्रेशन की अधिकतम अवधि कितना होता है, तो ये जो होता है नौ महीना होता है, ठीक है ना। ये कितना होता है, नौ मंथ होता है। ये सब रटने वाला है, आप रट लेंगे, ठीक है। डिटेल में बताने वाला होगा, मैं जरूर बताऊंगा। यहाँ पर डब्ल्यू आर ए का फुल फॉर्म पूछ रहा है, ठीक है। तो डब्ल्यू आर ए का फुल फॉर्म जो होता है वाटर रेसिंग एप्ट्रियूस्ट होता है, ठीक है। तो इसको बी नंबर में जो आप देख रहे हैं, इसको आप लोग देखिए, बहुत ज़्यादा यह पूछा जाता है, इस पर मैं बी एम लिख देता हूँ, अर्थात बोर्ड मॉडल इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर यह क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप लोग, हम तो हमेशा बोलते हैं कि आप जो भी नोट्स तैयार कर रहे हैं उसके फर्स्ट या लास्ट पेज में, उम, कहने का तात्पर्य है कि जितने भी आपको नोट्स में टेस्ट जो दे रहे हैं उसमें जितने भी फुल फॉर्म वाले जो पूछे जा रहे हैं उसको जो है नोट करते रहिए, ठीक है। अर्थात नोट्स के फर्स्ट पेज या लास्ट पेज में, ताकि आपके आंख से अर्थात आपके नज़र से हमेशा गुजरती रहे, ठीक है, ताकि याद हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अंठावन में क्या कर रहा है कि LHB कोच में लगे डिस्क ब्रेक सिस्टम का मुख्य लाभ क्या है। देखिए डिस्क ब्रेक लगाने से तो बहुत सारे लाभ हैं, ठीक है, लेकिन मैं चलिए ऑप्शन को पहले हम पढ़ देते हैं फिर उसके बारे में बताते हैं। क्या करें, पहिया की टूट फूट को कम करता है, पहिया के समग्र जीवन को बढ़ाता है, प्रभावी ब्रेक लगाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि आप देखते हैं कि यहाँ पर एक डिस्क लगा होता है, एक्सल पर दो डिस्क होते हैं, ठीक है ना।
तो डिस्क जो होते हैं, कहने का मतलब इधर से दोनों तरफ से ब्रेक पैड लगा रहता है, ठीक है, और व्हील पर नहीं लगा रहता है, ठीक है। तो आप पहले क्या बोलते हैं, पहले के अभी भी आप ICF कोच के जो व्हील्स पर जो देखेंगे, जो के टाइप कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक का जो प्रयोग होता है, तो वह व्हील पर लगता है। तो व्हील पर जब लगता है ब्रेक, तो व्हील जो है घिसता है, चक्का जो है घिसता है, उसको क्षति पहुंचाता है, हानि पहुंचाता है, ठीक है। इसलिए इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए LHB कोच में डिस्क ब्रेक सिस्टम का प्रयोग किया जा रहा है ताकि व्हील पर कोई भी क्षति नहीं पहुंचे, ठीक है। अर्थात आप यहाँ पर देख रहे हैं कि टूट फूट में कमी करता है, पहियों की समग्र जीवन बढ़ाता है। कहने का मतलब है कि जब इस पर चक्का पर जब ब्रेक नहीं लगेगा तो घिसेगा नहीं, तो निश्चित है कि उसका जीवन बढ़ेगा। प्रभावी ब्रेक लगाना, इसमें ब्रेक जो लग, लगता है बहुत मजबूती के साथ अच्छे ढंग से ब्रेक लगता है, ब्रेक फेल होने की संभावना ना के बराबर रहता है, ठीक है ना। तो कहने का तात्पर्य है कि आ, क्या बोलते हैं, ये हो गया हमको डिस्क ब्रेक से मतलब फायदा हो गया। और यहाँ पर जो ब्रेक पैड जो लगा रहता है, तो ब्रेक पैड के बारे में भी क्वेश्चन आपको आता है कि ब्रेक पैड का न्यू साइज कितना होता है। अगर न्यू साइज पूछ दे तो आप पैंतीस एम एम मारिएगा, ठीक है, कितना मारिएगा, पैंतीस एम एम मारिएगा। अगर प्राइमरी पूछ दे, प्राइमरी ब्रेक पैड का, ठीक है, प्राइमरी ब्रेक पैड की मोटाई तो 36 मारिएगा, कहीं छत्तीस दशमलव सात भी दे देता है, ठीक है, तो 36 या छत्तीस दशमलव सात, ठीक है, एम एम उसको मारिएगा, ठीक है। और कंडम साइज पूछता है तो सात से दस एम एम जो है कंडम साइज हो जाता है, ठीक है। तो इसको कंडम साइज, न्यू साइज और प्राइमरी मतलब अगर पूछ दे तो छत्तीस पॉइंट सात होता है, ठीक है। तो ये जो हो गया आपको ब्रेक पैड के बारे में हो गया, ठीक है। और यहाँ पर आप जान लीजिए जो क्या बोलते हैं ब्रेक डिस्क जो लगा रहता है, यहाँ पर फिंस इसको हम बोलते हैं। तो क्वेश्चन आता है कि फिंस जो है किस दृष्टि से क्यों लगाया गया है, तो फिंस जो है आपको कूलिंग के दृष्टि से लगाया गया है, ठीक है। फिंस जो इस पर लगाया गया है कूलिंग के दृष्टि से, आपके ऑप्शन में बहुत सारे चीज मिलते हैं कि वेट को कम करने के लिए, मजबूती को बढ़ाने के लिए, ठीक है। इससे तो खैर वेट कम होता है, लेकिन मुख्य रूप से अगर देखा जाए किस दृष्टि से लगाया गया है तो यह कूलिंग के दृष्टि से लगाया। क्यों कूलिंग के दृष्टि से लगाया? क्योंकि दोनों तरफ से जब ब्रेक जब लगते हैं ना तो यह डिश जो है गर्म हो जाता है, ठीक है। तो उसको उससे बचने के लिए इसमें जो है पिंस लगाए गए, अर्थात बीच में जो है गैप होता है जिससे हवा आर पार होता है और वो ठंडा रहता है, ठीक है। और ये भी एक क्वेश्चन आ जाता है कि डिस्क के मतलब कितना दोनों तरफ से कितना घिस जाए तो हम डिस्क को बदल देंगे, ठीक है। तो अगर दोनों तरफ से पूछता है तो चौदह एम एम मारिएगा, ठीक है। दोनों तरफ से अगर पूछता है तो चौदह एम एम, अर्थात एक तरफ से सात एम एम और दूसरे तरफ से भी सात एम एम, सात सात एम एम दोनों तरफ से घिस जाए, अर्थात कुल चौदह एम एम एक डिस्क जो है अगर घिस जाता है तो हम उसको, कहने का तात्पर्य है कि उसको हम चेंज कर देंगे, अर्थात बदल देंगे, अर्थात डिस्क वो कंडम हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं कि दोनों डिस्क के बीच की दूरी कितना होता है, तो यह होता है दस सौ तीस एम एम, ठीक है ना। और डिस्क और व्हील के इनर फेस के बीच की दूरी कितना होता है, तो 175 एम एम होता है, ठीक है। और व्हील का दाया कितना होता है, तो 640 एम एम होता है, याद रखिएगा। और डिस्क जो क्या बोलते हैं, डिस्क का मोटाई कितना होता है, तो 110 एम एम होता है, ठीक है। तो ये जो व्हील से जितने भी संबंधित क्वेश्चन थे मैंने आपको क्लियर किया है, ठीक है। और व्हील जो है क्या चीज का बना होता है, तो यह जो है ग्रे ग्रे कास्ट आयरन का यह बना होता है, ठीक है। किसका बना होता है, ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है। तो इतना जो जो भी मैंने लिखाया ये आप लोग नोट कर लेंगे वीडियो को रोक करके, अगर नहीं समझ में आता है तो फिर से वीडियो को बाय करके आप देखेंगे। चलिए उनसठ नंबर में क्या कर रहा है कि आरसीएफ सेल की असेंबली शॉप में वेल्डिंग के धुएं को कम करने के लिए कौन सा उपकरण लगाया गया। देखिए स्पेशली जो है क्या बोलते हैं, आरसीएफ जो रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में है वहां का यह क्वेश्चन है, लोकल क्वेश्चन है, वहां पर क्या व्यवस्था किया गया है, ये ना कि आपके शॉप में, ठीक है। तो इस आधार पर आप अपने शॉप में पता कर सकते हैं कि सेल असेंबली शॉप में वेल्डिंग को धुएं को बाहर निकलने के लिए कौन सा उपकरण लगाया गया है, ठीक है। इस क्वेश्चन को चाहते तो मैं यहाँ से हटा देता, लेकिन इससे यह शिक्षा मिलता है कि आपके शॉप में क्या लगाया गया है वो अपना पता कीजिए, ठीक है। तो इसके तो आरसीएफ के लिए सी नंबर आंसर हो जाएगा, धुआं निकालने वाला, यानी फ्यूम क्या लिखा है, स्ट्रक्चर लगाया गया है आरसीएफ में, लेकिन आपके शॉप में क्या लगाया गया है आप अपना पता करेंगे, ठीक है। ये आपके लिए नहीं है, वहां के लिए है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन साठ में क्या कर रहा है, K E M P P I welding में मेट के साथ साइड वाल सीट एवं सोल बार के लैप ज्वाइंट लगाने हेतु सही पैरामीटर कौन सा है, ठीक है। जो लैप ज्वाइंट करते हैं K K E M P P I welding के लिए, तो कौन सा मतलब कि लगाते हैं, तो इसका ए होगा वोल्टेज उसमें जो है 20 से 40 रखते हैं और करंट जो है 140 से 150 रखते हैं, ठीक है। तो यह रटने वाला है, इसको रट लेंगे, वेल्डिंग से क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इकसठ नंबर में कि साइड वाल सीट के साथ सोल बार की वेल्डिंग के लिए तार की उपयुक्त गति क्या है, ठीक है। जब आप साइड वाल सीट को जब वेल्डिंग करते हैं, <clears throat> side वाल के साथ सोल बार, जब सोल बार और साइड वाल को जो आप कनेक्ट करते हैं, वेल्डिंग करते हैं, तो उस वक्त वेल्डिंग की गति क्या होना चाहिए, ठीक है। क्या कर रहा है, वेल्डिंग के लिए तार की उपयुक्त गति। देखिए अब यहाँ पर आ गया, देखिए यहाँ पर लिखा है तार की उपयुक्त गति, ठीक है। तो यहाँ जो है ये होगा ए वाला 10 एम एम पर सेकेंड, यानी 10 एम एम जो एक सेकेंड में 10 एम एम ही आगे जो है बढ़ना चाहिए, ठीक है। इसका आंसर डी हो जाएगा। देखिए वेल्डिंग से क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद करेंगे, ठीक है।
चलिए, कह रहा है कि मिग वेल्डिंग में धातु के रूप में स्थानांतरित होती है। जब आप मिग वेल्डिंग करते हैं उसमें धातु जो है किस रूप में मतलब कि स्थानांतरित, स्थानांतरित माने एक जगह से दूसरी जगह जाता है, मतलब कि तो ये जो है मोल्टेन ड्रॉप के रूप में जाता है। कैसे जाता है? मोल्टेन ड्रॉप्स के रूप में जाता है, ठीक है, अर्थात पिघली हुई बूंदे, अर्थात इसका हिंदी जो हो जाएगा पिघली हुई बूंद के रूप में जाता है, ठीक है। मिग वेल्डिंग में आप लोग देखते हुएगा एम आई जी यानी मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग, ठीक है, M I G metal inert gas welding. तो उसमें होता क्या है कि एक लीड होता है, ठीक है ना, और यहाँ पर जो है एक नोजल होता है, ठीक है, और इसमें जो है पतला सा तार अंदर से ही अंदर जो है यहाँ निकलता है, ठीक है ना। आपका जो होल्डर जो होता है, होल्डर के पास में एक स्विच होता है, ठीक है ना। तो जब हम इस स्विच को जब दबाते हैं और या जैसे मेटल हो गया यहाँ पर जो टच करेगा तो ऑटोमेटिक यह तार जो है बाहर निकलता है जब यह इसको स्विच को जब दबाइएगा, ठीक है। और यहाँ पर तार जो है गलना चालू होता है, ठीक है। तो वही कह रहा है कि जब मिग वेल्डिंग हम करते हैं तो धातु किस रूप में स्थानांतरित होता है, तो मोल्टेन ड्रॉप्स यानी अर्थात पिघली हुई धातु के रूप में यह यहाँ पर जमता है। समझे कि नहीं समझे? अच्छा, तो ये तो आप समझ गए, ठीक है ना। तो यह जो अब आपको जल्दी जल्दी मैं ये भी समझा दूं कि यह मिग वेल्डिंग का मतलब यहाँ पर है कि मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग। तो इनर्ट गैस के रूप में क्वेश्चन आता है कि इनर्ट गैस के रूप में हम किसका प्रयोग करते हैं, तो यहाँ जो है आर्गन और हीलियम गैस का हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। किसका प्रयोग करते हैं इनर्ट गैस के रूप में? इनर्ट मतलब कि अक्रिय, इनर्ट गैस मतलब अक्रिय गैस, ठीक है। तो इनर्ट गैस जो आप लोग, आप लोगों ने स्टूडेंट लाइफ में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, अक्रिय गैस कौन सा है, तो हमने तो जब पढ़ा था तो उस वक्त मैंने एक ट्रिक बनाया था, हेने आके जा रे, हे से हे, हे ने हे बाकी हे से हीलियम, ने से नियॉन, हे ने आ, आ माने आर्गन, हेने आ के, के से क्रिप्टॉन, हेने आके जा रे, जा मतलब कि जेनॉन, रे मतलब रेडॉन, ठीक है। हेने आके जा रे मतलब ये क्या चीज है, अक्रिय गैस अर्थात इनर्ट गैस, इनर्ट गैस वो सब है। तो उसी में से आर्गन और हीलियम जो है हम लोग मिग वेल्डिंग में हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है। और एक होता है एम ए जी यानी मेटल एक्टिव गैस वेल्डिंग। तो एक्टिव गैस के रूप में जो है हम लोग सी ओ टू गैस का प्रयोग करते हैं। तो जब हम लोग सी ओ टू गैस का प्रयोग करेंगे तो हम लोग मैग कहेंगे, उसको क्या कहेंगे, मैग कहेंगे, अर्थात metal active gas welding. Question आता है कि सी ओ टू गैस जो है कौन सा मतलब गैस है, तो यह एक एक्टिव गैस है, जबकि आर्गन और हीलियम कौन सा गैस है, इनर्ट गैस है, समझ रहे हैं ना।
तो आपका क्वेश्चन है कि जो मिग वेल्डिंग में धातु के रूप में जो स्थानांतरित होता है तो मोल्टेन ड्रॉप्स के रूप में अर्थात पिघली हुई धातु के रूप में हम लोग को यहाँ पर मतलब प्लेट पर जमता है और वेल्डिंग होना चालू होता है, ठीक है ना। तो मिग वेल्डिंग जब करते होंगे CO2 welding तो आप देखे हुएगा यहाँ पर एक बहुत सारा बंडल होगा, उसी में से धीरे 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 खुल करके इसमें अंदर से तार जाता है जब यहाँ से स्विच दबाते हैं। चलिए, हमको जहाँ तक विश्वास है कि आप समझ गए होंगे, हम आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि आर्क वेल्डिंग में बहुत तेजी से वेल्डिंग गति का परिणाम क्या होगा, ठीक है ना। जब बहुत, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ यह प्लेट है, जब यहाँ पर आप वेल्डिंग कीजिएगा, वेल्डिंग जब कीजिएगा तो यहाँ पर जो है अगर बहुत तेजी से ले जाइएगा, आप कभी होल्डर उठा कर देखिएगा और बहुत तेजी से सटा करके हाथ को खींचिएगा तो आपको पता चल जाएगा। जो वेल्डर भाई होंगे तो, तो ऑटोमेटिक समझते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि पहले तो ठेठ भाषा में मैं समझा दूं कि यह जब उसको तेजी से भगाएगी तो बहुत फड़फड़ाता है और इधर उधर छिट्टा पुट्टा जो है उड़, उड़ने लगता है, ठीक है ना। यानी उसको हम लोग स्पेल्टर कहते हैं, ठीक है ना जी। यहाँ पर दिया स्पेटर, स्पेटर। तो क्या बोलते हैं, जब हम वेल्डिंग को तेजी गति से बढ़ाएंगे तो वहां पर जो है अत्यधिक छिट्टे, मतलब स्पेल्टर जो है, देखिए जब आप वेल्डिंग करते हैं क्वेश्चन आता है कि स्पेटर किसे कहते हैं, तो स्पेटर उसे कहते हैं जो वेल्डिंग करते समय वेल्डिंग के आसपास गोली के रूप में, छोटे छोटे दाने के रूप में इधर उधर मेटल गोली के रूप में मेटल पर चिपक जाते हैं, उसी को हम स्पेल्टर कहते हैं, ठीक है ना। तो वहीं जब तेजी से इसको भगाइएगा तो स्पेल्टर जो है ज्यादा होगा, अर्थात छिट्टा ज्यादा उड़ेगा, अंडर कट होगा। अंडर कट का मतलब यह होता है कि आपके प्लेट के लास्ट स्थिति पर चाहे कहीं भी वह कट जाएगा, ठीक है। और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल में जो है कमी हो जाएगा। अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का मतलब हो गया कि जितना यह लंबा था मेटल जिस पर आप वेल्डिंग कर रहे थे वह कट जाएगा, तो वह क्षेत्रफल जो है कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो अत्यधिक छींटे होंगे और अंडरकट हो जाएंगे। आपका बी नंबर यहाँ पर सही होता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये चौंती चौसठ नंबर क्वेश्चन जो है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा फ्यूजन वेल्डिंग का उदाहरण है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ये जो है इस क्वेश्चन को हमको समझाए, अगर डिटेल रूप से समझाए तो आधा घंटा लग जाएगा केवल इसी क्वेश्चनों को समझाने में, ठीक है। फिर कमेंट आने लगेगा कि आपने तो बहुत टाइम लगा दिया, लेकिन मैं जितना जरूरी है उतना मैं बताऊंगा। वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन अगर जब तक डिटेल रूप से आपको नहीं बताया जाता है तब तक यह डिटेल रूप से आपको समझ में नहीं आएगा। फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि जल्दी में आपको बता दें, ठीक है। तो यहां पर हम पूरा शॉर्ट में लिखेंगे, आप उसको मेरी आवाज को सुन करके लिखने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो मैं शॉर्ट में लिखूंगा वेल्डिंग, वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन, बाकी शॉर्ट में देखिए वेल्डिंग क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो हम यहां पर देखिए इस तरह का बना दे रहे हैं, रोकिए, वेल्डिंग, अरे रोकिए, वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो यहाँ ऐसे तीर के निशान बनाइए और आप इस तरह बनाइए, ठीक है, इस तरह बनाएंगे, ठीक है, इस तरह वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। अब देखिए वेल्डिंग जो है दो प्रकार से होता है, कौन कौन सा, इसको हम देखिए मेरे बोले हैं कि मेरे आवाज को सुन करके लिखिएगा, ठीक है, मैं उतना नहीं लिख पाऊंगा स्क्रीन पर, ठीक है। तो वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन मैं शॉर्ट में जल्दी जल्दी में मैं बताने का प्रयास करूंगा। तो यह होता है एक प्रेशर वेल्डिंग, क्या होता है, प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है। और दूसरा होता है नॉन प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है, नॉन प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है। वेल्डिंग का जब क्लासिफिकेशन कीजिएगा तो एक होता है प्रेशर वेल्डिंग और दूसरा होता है नॉन प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है। अब आइए प्रेशर वेल्डिंग में, ठीक है, हम अब नॉन प्रेशर के बारे में बाद में बताएंगे, पहले हम चलते हैं क्या बोलते हैं प्रेशर वेल्डिंग में। तो अब प्रेशर वेल्डिंग जो है, प्रेशर वेल्डिंग को भी दो भाग में बांटा गया है, ठीक है। तो एक होता है फोर्ज वेल्डिंग, कौन सा होता है, फोर्ज वेल्डिंग, ठीक है। और दूसरा जो होता है रेजिस्टेंस वेल्डिंग, जिसको हम लोग प्रतिरोध वेल्डिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। दूसरा होता है रेजिस्टेंस वेल्डिंग, जो हम लोग क्या मतलब कि नाम से जानते हैं, प्रतिरोध वेल्डिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, तो यहाँ पर प्रेशर वेल्डिंग को एक और नाम से जाना जाता है, इसको जान, जानते हैं प्लास्टिक वेल्डिंग के भी नाम से। प्रेशर वेल्डिंग को ही हम लोग प्लास्टिक वेल्डिंग भी कहते हैं, ठीक है। कहने का तात्पर्य है मेटल को इतना गर्म किया जाता है कि वो प्लास्टिक अवस्था तक है। जब मैं वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन जब मैं एक वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा, जस्ट इसके बना, बनाने का मैं प्रयास करूंगा इसके बाद में। तो मेटल को इतना गर्म किया जाता है कि वो प्लास्टिक की अवस्था में आ जाता है, तब उसको हम लोग प्रेशर दे करके मतलब उसको चापते हैं, वो वेल्डिंग के रूप में चिपक जाता है, ठीक है। तो प्रेशर वेल्डिंग को हम लोग प्लास्टिक वेल्डिंग के नाम से भी जानते हैं। और प्रेशर वेल्डिंग या प्लास्टिक वेल्डिंग भी दो भाग में बांटा गया है, ठीक है। एक होता है फोर्ज वेल्डिंग और दूसरा होता है रेजिस्टेंस वेल्डिंग, ठीक है, जिसको हम लोग प्रतिरोध वेल्डिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो है यह जो है बहुत प्रकार के होता है, ठीक है। जो जरूरी है मैं आपको बता देता हूं, स्क्रीन पर मैं उतना नहीं लिख पाऊंगा, वीडियो को रोक रोक करके आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तो जैसे कि ऑफसेट वेल्डिंग, रेजिस्टेंस वेल्डिंग में आता है ऑफसेट वेल्डिंग, ठीक है, स्पॉट वेल्डिंग, ठीक है, उसके बाद में सीम वेल्डिंग, ठीक है ना, उसके बाद में प्रोजेक्शन वेल्डिंग, ये सब जो है रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये शॉर्टकट में आपने समझ गया कि ये जो है आपका वेल्डिंग का जो है प्रेशर वेल्डिंग या प्लास्टिक वेल्डिंग भी के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये, ये हो गया, ठीक है।
यहाँ पर हम लिख सकते हैं, देखिए जैसे यहाँ पर मैंने लिखा प्रेशर वेल्डिंग या प्लास्टिक वेल्डिंग, ठीक है। और इसमें जो है फिलर मेटल का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है ना। इसमें फिलर मेटल का प्रयोग, फिलर मेटल का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है ना, नहीं होता है। ये तो आप जान गए क्या बोलते हैं प्रेशर वेल्डिंग के बारे में। आपका क्वेश्चन क्या, निम्नलिखित से कौन सा फ्यूजन वेल्डिंग है, ठीक है ना, कौन सा फ्यूजन वेल्डिंग है। अब मैं चलता हूं इधर, तो इसमें फ्यूजन वेल्डिंग तो आप कभी सुने नहीं, लेकिन आपने यहां देखा नॉन प्रेशर वेल्डिंग जो है, इसी को नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही, चलिए मैं इधर अब चला थोड़ा चलता हूं, ठीक है। आपने मैंने पहले कैसे इस तरह बनाया था, ठीक है ना, तो इधर वाला तो आपको हमने बता दिया रेजिस्टेंस वेल्डिंग वाला काम, अब मैं इधर वाला बताऊंगा, ठीक है। इधर वाले मैंने क्या लिखा था, यहाँ इधर लिखा था मैंने non pressure welding, non pressure welding, ठीक है ना। तो नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही हम लोग फ्यूजन वेल्डिंग कहते हैं। नॉन प्रेशर वेल्डिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्यूजन वेल्डिंग, ठीक है ना, फ्यूजन वेल्डिंग, ठीक है। नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही हम लोग फ्यूजन वेल्डिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसको भी दो भागों में बांटा गया है, ठीक है, दो भागों में बांटा गया है, जिसमें एक यहाँ पर आता है थर्मिट वेल्डिंग, ठीक है ना, कौन सा आता है, थर्मिट वेल्डिंग, ठीक है। और दो नहीं, इसको तीन भाग में बांटा गया, ठीक है। और एक आता है arc welding, A R C R लिख देते हैं, आर्क, आर्क हो गया। और तीन नंबर में मैंने लिख देता हूं गैस वेल्डिंग, जी एस, ठीक है ना। तो नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही फ्यूजन वेल्डिंग के नाम से जानते हैं और इसको भी तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं थर्मिट वेल्डिंग एक होता है, दूसरा आर्क होता है, एक गैस वेल्डिंग होता है, ठीक है। तो अब देखिए, तो थर्मिट वेल्डिंग भी है और आर्क वेल्डिंग में भी बहुत सारे वेल्डिंग आते हैं, ठीक है ना। कौन कौन से आएंगे, metal arc welding, carbon arc welding, TIG welding, TIG welding, क्या बोलते हैं, ऑटोमेटिक हाइड्रोजन वेल्डिंग, ठीक है ना, प्लाज्मा वेल्डिंग, ये सब जो है आर्क वेल्डिंग के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। और गैस वेल्डिंग के अंतर्गत जो है जानते हैं कि मिग वेल्डिंग जो आता है, ठीक है ना, ये सब जो है, मतलब कहने का तात्पर्य है कि जब मैं वेल्डिंग ऑफ क्लासिफिकेशन में जब पढ़ाऊंगा तो पूरा डिटेल में, तब तक हमको लगता है कि इतना तो जरूर आप समझ गए होंगे जितना मैंने बताया है, ठीक है ना। तो गैस वेल्डिंग में जान ही रहे हैं कि मिग वेल्डिंग या मैग वेल्डिंग ये सब जो है आता है, मोनल में मोनल मेटल आर्क वेल्डिंग, ये सब जो है गैस वेल्डिंग में आता है, ठीक है ना। तो आपका क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा फ्यूजन वेल्डिंग है, तो हमने बताया कि नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही फ्यूजन वेल्डिंग कहते हैं। तो इसमें थर्मिट वेल्डिंग भी आ जाएगा फ्यूजन वेल्डिंग में, आर्क वेल्डिंग भी आ जाएगा, गैस वेल्डिंग जो होता है, मिग वेल्डिंग, ये सब भी फ्यूजन वेल्डिंग के अंतर्गत आएगा। अब हम चलते हैं आपके ऑप्शन पर। देखिए यहाँ पर लिखा है कि फोर्ज वेल्डिंग, तो हमने ऊपर फर्स्ट में ही बताया कि प्रेशर वेल्डिंग या प्लास्टिक वेल्डिंग, इधर जो जब मैं बता रहा था प्रेशर वेल्डिंग या प्लास्टिक वेल्डिंग, ठीक है, तो इसी इसी में से आता है एक तो फोर्ज वेल्डिंग जो मैंने बताया था आपको, तो फोर्ज वेल्डिंग भी नहीं होगा। बी नंबर में देखिए आर्क वेल्डिंग, तो जो इसमें मैंने बताया यहाँ पर आर्क वेल्डिंग, तो नॉन प्रेशर वेल्डिंग को ही फ्यूजन वेल्डिंग कहते हैं, इसमें आर्क वेल्डिंग आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए रेजिस्टेंस वेल्डिंग, तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो मैं यहाँ बता रहा था, मतलब कि नॉन प्रेशर वेल्डिंग वाला, नहीं नहीं प्रेशर वेल्डिंग वाला, प्लास्टिक वेल्डिंग वाला, तो उसमें जो है दो भाग में जो मैंने बताया था कि फोर्ज वेल्डिंग और रेजिस्टेंस वेल्डिंग, ठीक है ना, तो इधर आता है, ठीक है ना। अब देखिए डी नंबर में लिखा है कि thermite welding with pressure welding. देखिए तो आप कहिएगा कि डी नंबर ऑप्शन में तो आपका फ्यूजन वेल्डिंग में तो यहाँ पर थर्मिट वेल्डिंग है, तो ये भी तो हो जाएगा फ्यूजन वेल्डिंग, लेकिन हम कहेंगे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ऑप्शन में यहाँ देखिए यहाँ विथ कर दिया है साथ, थर्मिट वेल्डिंग के साथ प्रेशर वेल्डिंग, यहाँ पर प्रेशर मिक्स कर दिया है, इसलिए यह ऑप्शन गलत हो गया। लेकिन केवल थर्मिट वेल्डिंग अगर रहता तो ये भी फ्यूजन वेल्डिंग के अंतर्गत आ जाता, क्योंकि फ्यूजन वेल्डिंग को thermite welding, arc welding and gas welding यह फ्यूजन वेल्डिंग के अंतर्गत आता है। समझ गए ना? जहां तक विश्वास है कि आप समझ गए होंगे। मैं बोलते बोलते जो है अब गला दुख रहा है, ठीक है ना। मैं वेल्डिंग अब क्लासिफिकेशन वेल्डिंग का मैं वीडियो जस्ट इसके बाद बनाऊंगा, आपको पूरी डिटेल में मैं बता दूंगा। लेकिन अभी भी हम जितना बताए हैं हमको विश्वास है कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा कि आप समझे कि नहीं समझे, और क्या बोलते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इतना मेहनत करते हैं लेकिन आप लोगों को केवल लाइक शेयर ही तो करना है। चलिए पैंसठ में क्या कर रहा है कि इन हाउस निर्मित आ, क्या लिखा है, L H B, L N B हो गया है ना, LHB सेल के रूप में वेंटिलेटर डैश कर्मचारियों के द्वारा फिट किए जाते हैं, ठीक है ना। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है आपके आरसीएफ के लिए है, जो आरसीएफ के जो कैंडिडेट होंगे, कर्मचारी भाई होंगे, वो बताएंगे, ठीक है ना। यह लोकल क्वेश्चन हो गया कि how in house निर्मित LHB सेल रूप में वेंटिलेटर कौन से कर्मचारी के द्वारा लगाया जाता है, group A B C D जो भी कौन कौन ग्रुप वहां पर बटा होगा उस कौन लगाते हैं वहां के आदमी बताएंगे, आप अपने शॉप में पता कर लेंगे, ठीक है। कट की गहराई बढ़ाने से धातु निकालने की दर, देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन है। मान लेते हैं कि आप ड्रिलिंग ड्रिलिंग यहाँ पर कर रहे हैं, जब कट की गहराई जब प्रेशर दीजिएगा बढ़ाइएगा तो निश्चित है कि क्या करें, धातु निकलने की दर, तो धातु निकलने की दर क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है ना। तो धातु जो है ज्यादा मात्रा में बढ़ेगा जब कट की गहराई बढ़ाइएगा। तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, कॉमन सेंस से भी आप मार सकते हैं। जो डिटेल में बताने वाला होगा वो जरूर मैं बताऊंगा। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चैम्फरिंग करने के बाद क्या होता है, ठीक है ना।
चैम्फरिंग जो है इतना ध्यान में रखिए कि थ्रेडिंग जब आप गुना काटते हैं, थ्रेडिंग जो करते हैं, थ्रेडिंग के पहले हम लोग चैम्फरिंग करते हैं, अर्थात चैम्फरिंग के बाद ही हम लोग थ्रेडिंग करते हैं, ठीक है ना। ये दोनों बात ध्यान रखिएगा। चैम्फरिंग के बाद क्या करते हैं, थ्रेडिंग करते हैं। थ्रेडिंग के पहले क्या करते हैं, चैम्फरिंग करते हैं। तो चैम्फरिंग और थ्रेडिंग, जब तक हम चैम्फरिंग नहीं करेंगे तब तक हम थ्रेडिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर थ्रेडिंग हो जाएगा। चलिए अड़सठ में क्या कर रहा है कि टूल रूम के कर्मचारियों का इंसेंटिव ग्रुप क्या है, ठीक है। तो टूल रूम का इंसेंटिव ग्रुप जो है प्लांट है। अब कहेगा प्लांट है तो प्लांट ये ना कि आपके जो कटिंग करते हैं जिसका पाइप होज पाइप होता है उसको भी लोग प्लांट कहता है, वो प्लांट नहीं, ये प्लांट एक विभाग है, आपके पर्सनल में होगा, पर्सनल ऑफिस में जाकर देखिएगा, प्लांट एक विभाग है, एक सेक्शन है, ठीक है। मशीनरी एंड प्लांट जो आपको मैंने आपने सुना होगा, या एम एंड पी से क्या समझते हैं, मैंने पिछला वीडियो मैंने बताया था, ठीक है। मशीनरी एंड प्लांट जो है पी एच जो है प्लान हेड बयालीस से संबंधित है, बताया था ना, इकतालीस से, तो उसी वही प्लांट है यह, ठीक है। तो टूल रूम कर्मचारियों को इंसेंटिव ग्रुप क्या है, तो प्लांट, ठीक है ना, ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं उनसठ में कि मुख्य तरीके खींचे और स्लॉट को सेपर पर नहीं काटा जा सकता। पर है कि मुख्य तरीके से खांचे और स्लॉट सेपर मशीन पर नहीं काटा जा सकता, ठीक है ना। तो किस पर काटा जाएगा भाई, जब सेफर पर नहीं काटा जाएगा तो किस पर काटा जाएगा, ठीक है। इसका आंसर जो है कि पेंसिल फल्स हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसे स्लॉट मशीन या मिलिंग मशीन पर हम लोग जैसे देखो मुख्य तरीके से खांचे और स्लॉट जो है हम लोग किस पर काटते हैं, किस पर काटते हैं, आ, क्या बोलते हैं, मिलिंग मशीन पर, मिलिंग मशीन पर या स्लॉटर मशीन पर हम लोग स्लॉट को काटते हैं, या मिलिंग मशीन पर भी काटते हैं, ठीक है। सेफर पर हम लोग नहीं काटते हैं, लेकिन आपके क्वेश्चन में नहीं काटा जा सकता है। क्वेश्चन है <clears throat> cannot be cut off shaper, ठीक है। तो यह किस पर काटा जाता है, तो मिलिंग मशीन और सेपर मशीन पर काटा जाता है, ठीक है, इस पर नहीं काटा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? देखिए ये जो है जीके क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो यह इक्कीस जून को मनाया जाता है, आप जानते हैं, आप मनाए भी हैं, ये कोई मतलब कि। चलिए आरसीएफ कपूरथला के जीएम कौन है, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है मैं चाहते तो यहाँ से हटा भी देते, लेकिन मैं नहीं हटाया हूँ, क्योंकि आप लोग इससे यह शिक्षा मिलता है कि आप लोग अपने पता कर लीजिएगा जिस जोन में भी होंगे, जहाँ भी होंगे, कि यहाँ का जीएम कौन है, ठीक है, सीएमई कौन है, डिप्टी सीएमई कौन है, ये जितना भी होगा ये सब आप लोग याद कर लीजिएगा, एक नोट्स तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और चलिए मैं इस क्वेश्चन का पहले आंसर आप अपने गूगल पर भी सर्च करके आप देख सकते हैं कि आरसीएफ कपूरथला का कौन सा मतलब है, है जीएम, ठीक है। तो ये है श्री आशीष अग्रवाल, ठीक है ना। तो ये तो हो गया, कोई जरूरी नहीं है, लेकिन मैं इससे यह आपको सूचित होता है कि आप अपने अपने जीएम का नाम नोट कर लेंगे, जो एग्जाम होने वाला होगा जब भी सीएमई का और डिप्टी सीएमई, सीडब्ल्यूएम, ये सभी लोगों का नाम एक लिस्ट बना करके आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। और एक और चीज़ याद कर लीजिएगा, अपने कारखाना के इतिहास के बारे में, ठीक है। अपने कारखाना के इतिहास के बारे में आपके पर्सनल जहाँ पर होगा ऑफिस होगा, वहाँ बोर्ड जरूर लगाया होगा या कहीं भी बोर्ड लगा होगा, जरूर जरूर कहीं ना कहीं बोर्ड लगा ही होगा। अपने कारखाना के इतिहास के बारे में भी कब यह स्थापना हुआ, मतलब क्या बोलते हैं, कब पहले जब स्थापना हुआ तो क्या चीज़ का प्रोडक्शन होता था, अभी क्या चीज़ का हो रहा है और कितना मतलब कि प्रोडक्शन हो रहा है, महीना में कितना आउटटर्न हो रहा है, ये सब आपको नोट्स तैयार करना है, ठीक है। तो मैं चाहता तो यह क्वेश्चन को निकाल देता, लेकिन नहीं निकाला हूं, इसलिए कि आप लोग को इससे शिक्षा प्राप्त हो। जैसे यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि इस प्रश्न से यह पता चलता है कि शॉप में कितने सेल बनाए गए हैं, इसे जानकारी कर लीजिए, ठीक है। चलिए बहत्तर नंबर में क्या कह रहा है कि वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में एसएस द्वारा कितने सेल बनाए गए, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि इससे कोई मतलब इसके हिसाब से तो मतलब बहत्तर का आंसर यहाँ पर सी है, लेकिन एक कपूरथला के लिए है, आरसीएफ के लिए है। आप अपने अपने शॉप में पता कर लेंगे, जब एग्जाम जब आपका नज़दीक में होगा तो एक महीना या दो महीना पहले का पूरा डिटेल जान लीजिएगा। बोर्ड पर भी चार्ट मारा होगा, चार्ट लगाया होगा, बोर्ड पर एक चार्ट होता है जो बोर्ड पर लिखा रहता है हमेशा किस महीना में कितना गाड़ी आउटटर्न हुआ। ये सब चीज़ जो है आप लोग अपने कॉपी पर या उसको मोबाइल से फोटो खींच लेंगे और रूम पर आकर के उसका अपना नोट्स तैयार कर लेंगे, ठीक है। ये भी जरूरी है क्योंकि आप डेली जहां काम करते हैं वहां का क्वेश्चन अगर आपको कंफ्यूज कर जाए तो ये काम ठीक नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको यही शिक्षा मिलता है कि आप अपने शॉप में पता कर लें। चलिए इसमें क्या करें कि जून बाईस तेईस महीना में ऐसे शॉप द्वारा कितने डिब्बा निर्माण किए गए, तो आप भी अपना पता कर लेंगे कितना डिब्बा निर्माण किए गए हैं। चौहत्तर में चालू वित्त वर्ष बाईस तेईस में कोच के निर्माण के लिए आरसीएफ का लक्ष्य क्या है, ठीक है ना। तो ये भी आप पता कर लीजिएगा कि मेरे शॉप में लक्ष्य क्या है, ठीक है ना। बाईस तेईस के लिए तो अभी तेईस चौबीस के लिए कितना लक्ष्य है, ठीक है ना, या बाईस तेईस के लिए था तो अब अब तो बाईस तेईस चला गया, अब तेईस चौबीस के लिए कितना लक्ष्य है, ये अपने शॉप में पता करके नोट्स तैयार कर लेंगे।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं पचहत्तर नंबर में। कह रहा है कि ट्रैक्टर वेल्डिंग LHB की डैश स्टेज पर किया जाता है। ठीक है, तो किस स्टेज पर किया जाता है ये जो है जो वेल्डिंग करते होंगे आरसीएफ में वो बताएंगे। ठीक है, लेकिन इतना मैं बता सकता हूं कि ट्रैक्टर वेल्डिंग जो है साइड वाल, साइड वाल और इंड वाल में किया जाता है। ठीक है, किस स्टेज में किया जाता है वहां पर वहां के लोकल आदमी बताएंगे। ठीक है, लेकिन यह वेल्डिंग जो है साइड वाल इंड वाल में ट्रैक्टर वेल्डिंग किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं छिहत्तर नंबर में। कह रहा है कि धातु का वह गुण जिसके द्वारा इसे सीट में बदला जा सकता है क्या कहा जाएगा। ठीक है, तो जो सीट के रूप में बदला जाता है उसको हम लोग मैबिलिटी कहते हैं। क्या बोलते हैं? मैबिलिटी बोलते हैं। ठीक है, देखिए धातु का वह गुण जिसके द्वारा इसे सीट में बदला जा सकता है उसे हम क्या कहते हैं? तो मैबिलिटी कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर सीट के जगह पर, सीट के जगह पर अगर यहाँ पर लिख दे कि वायर के रूप में बदला जा सकता है, अर्थात तार के रूप में बदला जा सकता है, उस, उस गुण को हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं डक्टिलिटी। ठीक है, जब धातु का वह गुण जिसके द्वारा हम तार के रूप में बदल दें तो वह हो गया डक्टिलिटी, अगर सीट के रूप में बदल दें तो हम उसको कहते हैं मैबिलिटी। इसको आप ध्यान में रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये बार बार पूछा जाता है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर। सतहत्तर में देखिए, सतहत्तर में लिखा है कि गुणवत्ता नियंत्रण शर्तें के अनुसार एनसीआर का क्या अर्थ है। ठीक है, तो देखिए एनसीआर आपके जोन के आधार पर या नहीं पूछ रहा है। एनसीआर जो होता है नॉर्थ कोस्ट रेलवे इस टाइप से या नॉर्थ सेंट्रल रेलवे, या नहीं आपके जोन के बारे में नहीं कर रहा है। यहाँ पर आपके क्वेश्चन में है कि गुणवत्ता नियंत्रण, गुणवत्ता नियंत्रण शर्त जो है उसके अनुसार एनसीआर का अर्थ क्या है, तो इसमें कहीं भी नहीं दिया हुआ, इसका आंसर डी हो जाएगा, नॉन ऑफ these. लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि आखिर फिर जब नॉन ऑफ these है तो इसका अर्थ होता क्या है एनसीआर का, तो मैं तो हिंदी में मैं बताऊंगा, इसका आप इंग्लिश ट्रांसलेट कर लीजिएगा कि इसका होता है गैर, गैर माने नॉन, अनुरूपता, अनु, अनुरूपता, गैर अनुरूपता रिपोर्ट, गैर अनुरूप, गैर अनुरूपता रिपोर्ट। ठीक है, गैर अनु, अनुरूपता रिपोर्ट, इसको ट्रांसलेट टू इंग्लिश कर लीजिएगा। ठीक है, तो इसका एनसीआर का फुल फॉर्म हो जाएगा। और तो इसको हम क्या बोलते हैं, गैर अनुरूपता रिपोर्ट, या अगर डिटेल में इसके बारे में जानना चाहे एनसीआर के बारे में, एनसीआर के बारे में, तो या तो है क्या, तो एनसीआर एक डिजाइन और निर्माण संबंधी, ध्यान में रखेंगे, एनसीआर एक डिजाइन और निर्माण संबंधी दस्तावेज है। क्या है? दस्तावेज है जो उन मुद्दों को संबोधित करता है जहां परियोजना विनिर्देश से विचलन हुआ है या जहां कार्य सहमत गुणवत्ता मानकों को पूरा करने में विफल रहता है, ठीक है ना, वहां पर एनसीआर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, गुणवत्ता का दृष्टि से। फिर से सुन लीजिए, एनसीआर एक डिजाइन और निर्माण संबंधी दस्तावेज है जो उन मुद्दों को संबोधित करता है जहां परियोजना विनिर्देश से विचलन हुआ है, बाकी विनिर्देश से विचलन हुआ है मतलब कि विचलित हो गया है, अलग हो गया है, या जहां कार्य सहमत गुणवत्ता मानकों को पूरा करने में विफल रहता है, वहां पर हम लोग एनसीआर का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से इसका ऑप्शन नहीं दिया गया है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, जहां तक विश्वास है कि समझ गए होंगे। यह बहुत इंपॉर्टेंट था, इसको वीडियो को रोक करके और जो मैं भी बोला हूं उसको लिख लीजिए, क्योंकि मैं उतना लिख नहीं पाता हूं मेरे भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतहत्तर में क्या कर रहा है कि static load testing machine dash में स्थापित है। अब यह टेस्टिंग मशीन कहाँ स्थापित है, तो आरसीएफ में तो बोगी शॉप में है, ठीक है, लेकिन आपके शॉप में कहाँ है आप अपना पता कीजिएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि ऐसे शॉप के द्वारा बीडी डीबीटी किया जाता है, ठीक है ना, उस शॉप के द्वारा डीबीटी किया जाता है, मतलब कहाँ किया जाता है, तो ये भी लोकल क्वेश्चन है, तो सीएमटी लैब में किया जाता है। आप अपने शॉप में पता करेंगे कि कहाँ किया जाता है, ठीक है। चलिए अस्सी नंबर एक चुटपुटिया मैथ है, ये तो मुंह जबानी बन जाता है। माइनस दो को तीन मतलब पावर है, तो माइनस दो गुने माइनस दो गुने माइनस दो, तो दो दूनी चार दूनी आठ, माइनस माइनस प्लस और फिर प्लस माइनस माइनस, मतलब कि माइनस आठ इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट में क्या कर रहा है कि ए बराबर पाँच और बी बराबर सात है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, ए माइनस पाँच ना है, तो पाँच माइनस सात, ठीक है, पाँच माइनस सात का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो एकदम चुटपुटिया क्वेश्चन है, थोड़ा इसको ऊपर हम लेते हैं, पाँच माइनस सात का होल स्क्वायर, ठीक है। ए माइनस यहाँ कर रहा है कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो माइनस दो आएगा, माइनस दो का होल स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, माइनस गुने माइनस प्लस, अर्थात डी आंसर हो जाएगा। ये तो चुटपुटिया क्वेश्चन है। बहुत लोग इसे कमेंट किया था कि सर मैथ का भी पीडीएफ चाहिए, मैथ का तो पीडीएफ है, तो मैथ के पीडीएफ लेने से क्या फायदा, वो तो समझने वाला चीज़ है और एक्सपीरियंस का चीज़ है। तो ऐसे मैथ का वीडियो मैंने प्ले लिस्ट में जाकर देखिएगा, मैंने बनाया है वीडियो, ठीक है, फिर मैं बनाऊंगा आगे, ठीक है। तो मैथ एक्सपीरियंस का चीज़ है, आपको समझने की जरूरत है। और ये भी मैं बता दूं कि मैथ कोई बड़ा चीज़ मैथ नहीं पूछता है, एकदम चुटपुटिया मैथ पूछता है, लॉलीपॉप जिसको हम आप कह सकते हैं, ठीक है ना। वो मैथ बनने वाला होता है, ज़्यादातर के कैलकुलेशन वाला मैथ पूछता है, नहीं तो रेल या ए, क्या बोलते हैं परसेंटेज और लाभ हानि, परसेंटेज लाभ हानि और रेल।
और कैलकुलेशन, यही सब पूछता है ज़्यादातर के क्वेश्चन इसी चैप्टर से, ठीक है। जैसे आप आपके आंख के सामने है कि कह रहा है कि प्रतिशत से ही देखिए क्वेश्चन है कि तीन बटा पच्चीस को प्रतिशत में बदलिए, तो किसी भी अंक को प्रतिशत में बदलने के लिए हम लोग उसको सौ से गुना करते हैं, ठीक है। तो तीन बटा पच्चीस को हम प्रतिशत में बदलेंगे तो सौ से गुना कर देंगे, तो पच्चीस चौका सौ या चार तिहाई बारह, कहाँ दिया है ए नंबर में, ठीक है। तो इसी टाइप से सब क्वेश्चन आते हैं जो बिल्कुल हल्का होते हैं, इसलिए मैथ के लिए टेंशन नहीं लेना है, जो आपको मैथ आता है उसी को रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं तिरासी नंबर क्वेश्चन अर्थात नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कह रहा है कि एच ओ ई आर का मतलब क्या है। देखिए मैंने एच ओ ई आर से क्वेश्चन को जो मैंने क्या बोलते हैं वीडियो मैंने बनाया है, ठीक है। तो उसमें जा करके मैं इसका <clears throat> क्या बोलते हैं बता देते, लेकिन मैं इसलिए नहीं बताऊंगा क्योंकि आप लोग कमेंट सेक्शन में लेंगे देंगे, और जो भाई पीडीएफ लिए हैं वो एच ओ ई वाला एच ओ ई आर वाला पीडीएफ जा करके पढ़ेंगे, ठीक है। एच ओ ई आर वाला पीडीएफ जा करके पढ़ेंगे और क्या बोलते हैं जो वीडियो देखते हैं वो वीडियो जाकर एच ओ ई आर वाला वीडियो मेरा बना हुआ है, बहुत ही डिटेल में मैं मुझे बताया गया है उसमें कि कब गहन श्रेणी के समय कितना घंटा होता है, लगातार कितना करेंगे कितना घंटा, सारे के सारे नियम बहुत अच्छे ढंग से मैंने बताया है, उसमें जाकर के पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए मैं बता ही देता हूँ, आप लोग ज़्यादा घबराए नहीं है। चलिए एच ओ ई आर का फुल फॉर्म होता है hour of work, hour of work and period of rest, hour of work and period of rest, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है उसमें जाकर के देखेंगे, पूरा डिटेल रूप से मैंने बताया है एच ई आर वाला वीडियो में या पीडीएफ में, ठीक है। जो पीडीएफ लिए पीडीएफ देखेंगे और जो वीडियो देखते हैं वो एच ओ ई आर वाला वीडियो जाकर के प्ले लिस्ट में खोजेंगे, देखेंगे। चलिए, एक रेलवे कर्मचारी के खाते में एक वर्ष में औसत वेतन अवकाश कितने दे है, ठीक है ना। तो ये तो जान ही रहे हैं कि सभी लोग जानते हैं, ठीक है। एक वर्ष में जो है जुलाई में जो है पंद्रह गो और फिर आपको जनवरी में पंद्रह गो, यानी टोटल जो है तीस गो मिलता है। पचासी में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा दंड नहीं है, तो निलंबन जो है आपका दंड जो है नहीं है, ठीक है ना, निलंबन दंड नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दंड जो है छोटी शास्ति जो है एस एफ ग्यारह है, बड़ी शास्ति एस एफ फाइव है, ठीक है ना। निलंबन कोई इसका भी हम अगर कहें तो डी एंड ए आर वाला जाकर पीडीएफ पढ़ेंगे या वीडियो जाकर के देखेंगे, ठीक है। उसमें जाकर दिया हुआ है।
चलिए छियासी नंबर में क्या कह रहा है? आ, कि दो से कम जीवित बच्चों वाले पुरुष रेल सेवक को डैश दिन की अवधि के लिए पितृत्व अवकाश जो है दिया जाता है, ठीक है ना। तो पितृत्व अवकाश जो आप तो आप लिए हैं, आप जानते हैं पंद्रह दिन के लिए लिया जाता है और यह अवकाश जो है आपको 180 दिन अर्थात छह महीना के अंदर में आपको अवकाश या ले लेना रहता है, ठीक है, और पंद्रह दिन आपको मिलता है। हम्म तो ये जो है आपको थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था। दो से कम जीवित बच्चों के वाले पुरुष के रेल सेवक को कितने दिनों के अवधि के लिए पितृत्व अवकाश दिया जाता है, ठीक है। तो यह पंद्रह दिन के लिए दिया जाता है और 180 दिन के अंदर अर्थात छह महीना के अंदर जो है इसको ले लेना रहता है, ठीक है ना। और यही जो है आ, महिला कर्मचारी को अर्थात फीमेल वाले को जो है 730 दिन इन लोग को मिलता है, ठीक है, और 730 दिन मिलता है। जो प्रथम प्रथम तीन सौ पैंसठ दिन जो होता है, प्रथम तीन सौ पैंसठ दिन जो वो लोग लेते हैं उसमें उन लोगों को उसमें हंड्रेड परसेंट जो है वेतन मिलता है। बाकी आगे के तीन सौ पैंसठ दिन जो उन लोगों जो लेते हैं तीन सौ पैंसठ दिन, उसमें उन लोगों को वेतन जो है अस्सी परसेंट दिया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। महिला कर्मचारी को टोटल कितना मिलता है, सात सौ दिन, ठीक है। तो अगले सा अगले तीन सौ पैंसठ दिन जो है उसमें हंड्रेड परसेंट वेतन मिलता है, उसके बाद के तीन सौ पैंसठ दिन में उन लोगों को अस्सी परसेंट ही वेतन मिलता है, ठीक है। और कम से कम उसमें क्वेश्चन आता है कम से कम कितना दिन वो लेंगे, तो वो कम से कम एक बार में उनको पाँच दिन जो है उनको छुट्टी लेना पड़ेगा। और अधिकतम जो है, अधिकतम अधिकतम वो जो है 180 दिन, 180 दिन वो छुट्टी एक बार में ले सकती है और कम से कम उनको पाँच दिन लेना पड़ेगा, ठीक है ना। और वेतन के बारे में भी आपको हमने बता दिया दो पार्ट में, फर्स्ट तीन सौ पैंसठ दिन में हंड्रेड परसेंट वेतन और उसके बाद के तीन सौ पैंसठ दिन में अस्सी दिन का अस्सी परसेंट उनको वेतन मिलता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतासी में कह रहा है कि एक रेल कर्मचारी सेवा के प्रत्येक वर्ष में डैश हाफ औसत वेतन अवकाश एल एच ए पी छुट्टी का हकदार है। देखिए यहाँ पर हाफ यहाँ पर हाफ मतलब कि एल एच एच पी की बात हुआ है, ठीक है। तो दस दस करके उनको मिलता है। तो क्या कर रहा है इसमें, एक रेल कर्मचारी को प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक वर्ष मतलब कि एक वर्ष में उनको कितना मिलता है, तो बीस मिलता है, अर्थात दस दस करके दो बार मिलता है, यानी टोटल बीस मिलता है। क्या मिलता है, हाफ, यानी हाफ दस दस उनको मिलता है, ठीक है ना। आगे बढ़ेंगे, टोटल बीस मिलता है, अगर फुल कहें तो दस होगा। एक कैलेंडर वर्ष में कार्यशाला के कर्मचारियों को आकस्मिक अवकाश, देखिए कार्यशाला के लिए कह रहा है, अर्थात वर्कशॉप में कितना सीएल जो है प्रदान किया जाता है, तो वर्कशॉप में जो है आठ सीएल प्रदान किए गए हैं, ठीक है। वहीं ओपन लाइन में दस मिलता है, ठीक है ना। ये आप लोग जानते हैं, कोई बड़ी बात इसमें समझाने की जरूरत नहीं है। कह रहा है परमानेंट नेगोटियन मशीनरी अर्थात एम पी एन एम, देखिए ये भी फुल फॉर्म जो है इसका आप लिख लीजिएगा, ठीक है, परमानेंट निगोशियन मशीनरी, ठीक है, अर्थात पी एन एम लिख लीजिएगा फुल फॉर्म, क्योंकि ये पूछता है, ठीक है। भारतीय रेलवे में वर्ष में अपना कामकाज कब शुरू किया है, यह क्वेश्चन आपसे कर रहा है, ठीक है। तो यह जो है उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू किया है। भारतीय रेलवे में उप संयुक्त सलाहकार मशीनरी जेसीएम ने डैश वर्ष में अपना काम शुरू किया था। जेसीएम कब शुरू किया है, तो ये जो है उन्नीस सौ छियासठ में शुरू किया है, ठीक है। ये सब रटने वाला जीके का क्वेश्चन टाइप क्या है, आप लोग इसे रट लेंगे। इक्यानवे में क्या करें कि यदि लंबाई और चौड़ाई मीटर में हो तो क्षेत्रफल क्या होगा, तो मीटर में जब है तो मीटर स्क्वायर में होगा, वर्ग मीटर में होगा, अर्थात ए नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बानवे नंबर में एबीसी विश्लेषण में इन्वेंट्री को नियंत्रित करने के लिए किन वस्तुओं पर अधिक ध्यान दिया जाता है, तो एक कैटेगरी वाला जो वस्तु होता है जो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट होते हैं और ज़्यादा जो यूज होता है, जो रनिंग होते हैं, उसको एक कैटेगरी में रखा गया है, तो उस पर ज़्यादातर ध्यान दिया जाता है। या जो नाजुक होते हैं, ब्रिटल में फूटने टूटने वाला, उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, ठीक है ना। टूटने फूटने वाला भी उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। क्या कह रहा है कि रिफिलिंग या निरीक्षण के बाद अग्निशामक का देय डेटा की अवधि के लिए माना जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है छह मंथ, ठीक है। रिफिल निरीक्षण के बाद, निरीक्षण के बाद में छह महीना तक ले डेटा दे डेटा को अवधि को माना जाता है। देखिए यहाँ पर जो अग्निशामक जो फायर एक्सटिंग्विशर जो देखते हैं, तो फायर एक्सटिंग्विशर में कई तरह के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अगर उसमें यह क्वेश्चन कह दे कि उसको कब रिफिल किया जाता है, फिर से कब भरा जाता है, तो एक वर्ष पर, कितना, एक वर्ष पर, ठीक है। लेकिन उसको चेक कब किया जाता है, उसको जांचते हैं कब, उसको निरीक्षण कब करेंगे, तो हर एक तीन महीना पर, मतलब कि क्वार्टरली, प्रत्येक तीन महीना पर उसका हम निरीक्षण करेंगे, जांचेंगे, निरीक्षण करेंगे, ठीक है। लेकिन यह कह रहा है कि जब रिफिल जब हम कर देंगे तो उसका मतलब है कितना तक ले, मतलब कि क्या कह रहा है, निरीक्षण के बाद अग्निशामकों का देय डेटा को दस अवधि के लिए माना जाएगा। तो ऐसे तो एक वर्ष पर भरा भरा जाता है, लेकिन उसको छः महीना के लिए ही मतलब डेटा को माना जाता है, उसको फिर से हम चेक करते रहेंगे, उसी हिसाब से अपना काम करेंगे, ठीक है। भरा जाता है एक साल पर, लेकिन हर एक तीन महीना पर उसको हम चेक करते रहेंगे, ठीक है। लेकिन जब हम भरेंगे तो छः महीना के लिए ही हम उसको मान्य देंगे कि हाँ तब तक फिर से उसको हम चेक करेंगे, और कम होगा तो उसको भरते रहेंगे। चलिए, आरसीएफ में वेल्डर का वेल्डर अप्रूवल टेस्ट डैश अवधि के भीतर गुणवत्ता विभाग द्वारा आयोजित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ये आरसीएफ के लिए है कि वेल्डर को कितने दिन के बाद में वो लोग गुणवत्ता के बारे में टेस्ट करते हैं, वहाँ के लिए है, वहाँ के लोकल आदमी बताएंगे, ठीक है। चलिए पंचानवे में आपको अपना सुरक्षा चश्मा कब पहनना चाहिए? तो सुरक्षा चश्मा कब पहनिएगा? ग्राइंडिंग के समय न पहनिएगा। देखिए हिंदी में लिखा है पीसने के दौरान, मतलब कि ग्राइंडिंग जब करते हैं तो देखते हैं उसमें बहुत सारा आर्क की तरह मतलब आग पैदा हो जाता है, फुन फुन मेटल उड़ते हैं, नहीं ग्राइंडिंग जब व्हील जब जब वो नाचता है तो, तो उस वक्त चश्मा पहनना एकदम अनिवार्य हो जाता है। तो आपका आंसर कौन सा हो गया? ये हो गया, ठीक है ना। छियानवे में क्या कह रहा है कि आज़ादी के बाद अमृत महोत्सव आज़ादी के कितने साल पूरा होने के बाद में, ये तो जीके का क्वेश्चन है, आप जान रहे हैं कि पचहत्तर साल पर मोदी जी ने अमृत महोत्सव मनाने का निर्णय लिया। ब्रॉड गेज की माप क्या है? तो सोलह सौ छिहत्तर, ये तो आप चुटपुटिया क्वेश्चन है, आप स्टूडेंट लाइफ से पढ़ते आ रहे हैं। अंठानवे में देखिए भारत का रेल मंत्री कौन है, तो आप भी जानते हैं क्या है, आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि कौन सा इनके आज का अभी कौन रेल मंत्री है, ऑप्शन में भी दिया है। अब इतना हल्का फुल्का भी आप लोग थोड़ा कमेंट सेक्शन में दीजिए। भारत में पहली ट्रेन कब चलाई गई थी? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में चलाई गई थी, ये भी आप स्टूडेंट लाइफ से पढ़ते आ रहे हैं। रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होता है? देखिए ये जो होता है ओम होता है, क्या होता है? ओम होता है, ठीक है। और क्या चीज़ से माप, मापा जाता है? तो मेगर से मापा जाता है, ये भी आप स्टूडेंट लाइफ से ही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो वोल्टेज या ये सब जैसे आप लोग पढ़ते हैं उसी तरह प्रतिरोध का भी यूनिट ओम होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नंबर में कि आरसीएफ में मुख्य राजभाषा अधिकारी कौन है? तो आरसी देखिए यहाँ भी क्वेश्चन लोकल आ गया, आरसीएफ में मुख्य राजभाषा अधिकारी कौन है, तो वहां के अनुसार तो आंसर है, लेकिन आप इससे यह निश्चित बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है राजभाषा के लिए, ठीक है ना, क्योंकि यह लोकल क्वेश्चन है। आप अपने शॉप में जब मैंने बताया कि आप अपने शॉप का इतिहास के बारे में कितना गाड़ी आउटटर्न हुआ, कितना का लक्ष्य रखा गया है, ये सारा चीजें का अपना नोट्स तैयार करके लिख लेंगे, उसको मतलब बना लेंगे, इसलिए कि आपको पूछ सकता है सीएमई कौन है, जीएम कौन है ना, सीडब्ल्यूएम कौन है, जो ओपन में है डीआरएम कौन है, इस टाइप से अपने ऑफिसर के बारे में एक बनाकर लिस्ट तैयार कर लेंगे, ठीक है, उसको याद कर लेंगे, जिससे आपके सामने यह क्वेश्चन है कि आरसीएफ में मुख्य राजभाषा अधिकारी कौन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं चाहता तो टाइपिंग करवाते समय इसको मैं हटा सकता था, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा कि आप अपने शॉप में या आप जहां भी जोन में ओपन लाइन में भी हैं तो वहां के जो राजभाषा अधिकारी कौन है आप जो है उनको पता कर लीजिएगा, ताकि यह क्वेश्चन शायद आ जाए तो आपसे छूटे नहीं, ठीक है ना।
चलिए, संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सा विदेशी भाषा है? ठीक है, तो नेपाली जो एकमात्र है जो कि ये विदेशी भाषा है, ठीक है ना। आगे क्वेश्चन, संविधान के संविधान सभा में हिंदी संघ की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार स्वीकार किया गया है? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को यह स्वीकार किया गया है, तभी से हम लोग 14 सितंबर को राजभाषा दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। ये तो सब लॉलीपॉप क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, राजभाषा नियम किस वर्ष पारित हुआ? देखिए यहाँ पर ध्यान देने जो बात है, नियम है, ठीक है ना, अधिनियम नहीं है, नियम, अधिनियम अलग चीज हो गया, नियम अलग चीज हो गया, इस पर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर नियम है, तो नियम जो है, नियम उन्नीस सौ छिहत्तर में, जो आप डी नंबर में देख रहे हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर में, वहीं अगर अधिनियम रहता तो उन्नीस सौ पैंसठ हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है, नियम है, तो नियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित हुआ है, ठीक है, और अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ में लागू हुआ है। राजभाषा के आधार पर कौन सा राज्य क क्षेत्र में आता है? क क्षेत्र की बात है तो Bihar, Haryana, Himachal Pradesh, all of the above, इसमें ऑल ऑफ द एबव होगा, ठीक है। चलिए मैं बता देता हूं ए बी कौन क्षेत्र में आएगा, थोड़ा सा पहले आगे बढ़ लेते हैं। हिंदी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया? चौदह सितंबर को मनाया जाता है। कह रहा है कि आर्टिफिशियल लैंग्वेज राजभाषा नियम के अनुसार ख क्षेत्र में कौन सा आता है, ठीक है। तो आपको जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो मैं बता ही देता हूं कि पंगु दमन महा महाचंडी चंडी, ठीक है ना, और दादर नगर को खा चंडी ना, खा चंडी। तो प से पंजाब, गु से गुजरात, दमन दमन दीव, म से महाराष्ट्र, चंडी से चंडीगढ़, दादर दादर और नगर हवेली, और खा चंडी मतलब ख क्षेत्र में, ये सब जो है ख क्षेत्र में आता है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर आपने पूछा है कि ख क्षेत्र में तो पंजाब, ठीक है ना, बाकी सब देखिए इसमें नहीं मिल रहा है। तो आपको याद करने का तरीका है कि क क्षेत्र वाला वैसे भाषा, वैसे मतलब स्टेट को रखा गया है जिसका शुद्ध हिंदी है, ठीक है ना। अब बी क्षेत्र में वैसे स्टेट को रखा गया है जो हिंदी से मिला जुला है, हिंदी और कुछ अलग भाषा मतलब मिला जुला है, उसे बी क्षेत्र में रखे हैं। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि पंजाब, गुजरात, दमन दीव, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली, ये सब जो है हिंदी से कुछ मिला जुला अलग टाइप का इन लोगों का भाषा है, ठीक है ना। और ग क्षेत्र में वैसे स्टेट आते हैं जो हिंदी से बिल्कुल अलग है, जैसे दक्षिण भारत के जितने भी स्टेट हैं या पूर्व में भी है, जैसे आप देख रहे हैं असम जो है, मणिपुर, त्रिपुरा, ये सब जो है, ये सब जो है सब सी रीजन में अर्थात ग क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। चलिए आठ में क्या करें कि हिंदी शब्द नोटिफिकेशन का अनुवाद करें। तो नोटिफिकेशन तो ये तो ये, ये भी चीज कोई बताने वाला है भाई क्या?
नोटिफिकेशन, आप कहीं भी नोटिफिकेशन निकलता है, बोलता है सर नोटिफिकेशन निकल गया, ये चीज़ का नोटिफिकेशन निकल गया, अर्थात अधिसूचना, अधिसूचना निकल गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करें, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितने भाषाएं हैं, ये तो भी आप जानते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, चुटपुटिया क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे दस में कि राजभाषा के आधार पर भारत को कितने क्षेत्र में विभाजित किया गया है, ठीक है। तो ये जो है तीन क्षेत्र में बांटा गया है, जो बी नंबर में आप देख रहे हैं, ठीक है। इसको कितने क्षेत्र में बांटा गया है, तीन क्षेत्र में बांटा गया है, ठीक है, क ख और ग। चलिए यहाँ पर मेरा वीडियो समाप्त होता है। मैं आपको ये बता दूं कि मुझसे जुड़ने के लिए या पीडीएफ प्राप्त करने के लिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पर छियानवे तिरानवे संतावन चौदह छब्बीस, इस पर आप लोग मैसेज करके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं या TEST SERIES में भाग ले सकते हैं, ठीक है। आप लोग इस पर फोन नहीं करेंगे, ठीक है, और आप लोग अच्छे से अच्छे तैयारी कीजिए, यही हमारा मकसद रहता है, ठीक है। क्योंकि वीडियो में इसीलिए मैं उतना मतलब कि वो होता है ना शॉर्टकट बना दो, तो शॉर्टकट मैं इसीलिए मैं पूरा एकदम डिटेल में बताने का प्रयास करता हूँ, उससे संबंधित जो भी क्वेश्चन आता है उसको आपको सामने रखता हूँ ताकि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को जाकर के वीडियो में या प्ले लिस्ट में जाकर एक एक वीडियो देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि मेरे चैनल पर वीडियो मतलब कि क्या कहें, मंद बुद्धि वाले जो भी कर्मचारी भाई होंगे, थोड़ा सा कम समझते होंगे, उन लोगों को भी मैं समझा देता हूँ पूरी ढंग से, जो पूरा डिटेल एकदम दिमाग में घुस जाए, समझे कि नहीं समझे। चलिए मैं अपने वीडियो कहीं समाप्त करता हूँ। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, यही आप लोगों से हम उम्मीद करते हैं। अपने वीडियो कहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।